तो हेलो फ्रेंड्स आपका फिस्से बहुत-बहुत स्वागित करते हैं आपके अपने ही चैनल SMII पे दोस्तो इस चैनल में हम आपके लिए latest investment ideas लेके आते रहते हैं तो दोस्तो स्टॉक मार्केट में volatility होने के काहरन हम आपको यही राय देते हैं कि आप अपना analysis करें अपना risk profile study करें और उसके accordingly आप stock specific रहके नवेश करते रहें क्योंकि जो stocks में future outlook positive है जिनके financial positive आ रहे हैं वही stock आपको अच्छे returns बना के दे सकते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि आपको सारे आपटेट जो है वो मिलते रहें दोस्तों आप इंडिया में जो mostly गर्मियों का season है वो शुरू हो चुका है तो इस तरह के season में आपको power sector के stocks पे focus करने की जरूरत है तो इस बीडियों में भी बात करेंगे एक power sector के large cap stock क्योंकि आज का large cap में अच्छी देजी है तो large cap में आने वाले time में अच्छे returns बन सकते हैं तो आज हम बात करेंगे NTPC के stock की इसमें कल nearly flat trend है 354.70 पे closing हुई है ज़िए 5 day का इसका chart pattern देखे तो यहां पे 5.44% की बढ़िया rally होगी है और 1 month में भी इसमें 0.78% की rally है और 6 month में देखोगे 50% की बढ़िया rally है और जबके 1 year में देखो 102% के और 5 years में 160% के returns है मतलब जैसे जैसे इसको आप long term के लिए hold कर रहे हो वैसे वैसे आपका जो पैसा है safely बढ़ रहा है कहीं पर रिस्क जादा नहीं है तो आईए इसका fundamental analysis कर लेते हैं इसकी financial report और इसकी latest update जो है वो हम चेक कर लेते हैं तो नए आयो दोस्तो हमारे चैनल को आप subscribe कर लें और bell icon का बटन जुरूर पैस कर लें ताकि आने वाले सारे वीडियो का जो notification आपको मिल जाए तो सबसे पहले दोस्तों यह जो company है देखो यह thermal power में deal करती है thermal power generation का का काम करती है आने वाले time में यह जो company अब renewal energy पे भी focus करने जा रही है तो सबसे पहले इसके fundamentals देख लो और financial report चेक का लो फिर इसका share holding pattern भी बताएंगे सबसे पहले देखो जो December quarter के numbers आये थे तो वहां पे company का जो revenue था 43,575 crore आया था बहुत ही बड़ी company है जबके जो profit है वो भी 5209 crore आया था year on year basis पे भी और quarter on quarter basis पे भी यहां पे शानता recovery देखने को मिली है network देखोगे तो last five years से continuously company का जो net worth है बढ़ रहा है linear growth pattern मतलब company की balance sheet बहुत ही strong है और net worth continuously grow हो रहा है यह सबसे बढ़िया एक indication है similarly profit की बात करें तो long term में company का जो profit है वो भी बढ़ता ही दखाई दे रहा है तो यहां पे जीर on year basis पे देख सकते हो यहां पे देखो last four years से company का जो profit है continuously grow हो रहा है 2020, 21, 22, 23 अब financial year 24 के भी नतीज़े आएंगे यहां पे positive expectations की जा रही है तो आप देख सकते दोस्तों company के fundamentals कितने strong हैं बढ़िया है और company की जो financial performance है continuously improve हो रही है profit बढ़ रहा है अब इसके fundamentals देख लो दोस्तों company का market cap जो है 3.43 lakh crore से भी उपर है large cap company है price to earning 117 की है इंडस्ट्री की PE multiples 23 की है तो इंडस्ट्री के मकाबले अभी भी यह stock सस्ता है ROE percentage बहुत ही बढ़िया है 12.45% की है dividend yield देखो 2.05% का है तो valuations बहुत ही attractive है price to book ratio ज्यादा नहीं है 2.24 की है तो मतलब यह stock बहुत ही सही valuation पे आपको मिल रहा है आपने वाले time में जदी company के नतीजे improve हो जाते हैं तो फिर इसकी rating हो सकती है valuation और भी सही हो जाती है तो देखो यहां पे जो mutual funds है उनकी holding यहां पे 19% की है FIIs और DAIs का भी बड़ा पैसा इस company में लगा हुआ है तो share holding pattern भी बहुत ही बढ़िया है तो दोस्तों आगे गर्मियों का season है जैसे जो पावर क की demand बढ़ती दिखाई दे सकती है तो इस company को उसका पूरा पूरा फाइदा हो सकता है क्योंकि company जो है thermal power में deal करती है national thermal power corporation और यह जो company power generation and sale of the bulk power to the state power utilities का काम करती है power generate करती है at a central level और उनको state power utilities को distribute करती है एक अच्छा business है दोस्तों इसकी बहुत जादा subsidies है आने वाले time में इसमें IPOs एंड डी merger की भी बाते देखने को मिल सकती है तो इसलिए इस stock पर आप बाई करके चलें आप इसका जो target है वह 400 प्लस का है बिदिन नेक्स्ट वान ये लांग ट्रम में यह stock आपका पैसा टू टाइम्स और त्री टाइम्स भी कर सकता है सो थैंक्स के दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ अभी तक के लिए नमशकार नए आयो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं